यह आज हम देखते हैं Wi-Fi motorized lock होते हैं ने silent lock भी कहते हैं यह remote से और Wi-Fi से कैसे open होते हैं तो इसको समझने के लिए पहले हम देखते हैं से connection कैसे करते हैं इसमें simple red and black color के दो wire निकले हुए जिसमें हमको सिर्फ 12V DC देना है और कुछ नहीं करना है सिर्फ 12V DC देना है बाकी इस छोटे वाला इस्सा और जो बड़े वाला इस्सा है यह जो है इन दौनों के बीच का gap जो है वो कम से कम होना चाहिए यदि वो gap ज्यादा होगा तो इसमें एक sensor होता है magnet sensor वो sense नहीं करेगा यह जो magnet sensor है इसका खासतोर से द्यान रखना है और आप इसको remote से आराम से 50-60 मिट की दूरी से कहीं से भी open कर सकते हैं 3rd floor तक यह remote काम करता है 4th floor भी आप जाके टेस्ट कर सकते हैं लोगों ने 3rd floor किया और mobile app से आप दुनिया के किसी भी कौने से इसको open कर सकते है mobile app के अंदर आपको इसका पूरा record मिलता है कि लोग कब open हुआ चाहिए वो remote से हुआ हो चाहि तरगे रखते हो और आसान operation है बस simple remote दबाई यह लोग open हो जाएगा और mobile app से भी आप बटन दबाएंगे तो लोग open हो जाएगा बाकी जब लोग open होता है तो इसमें एक light indicator है वो यह भी शो करता रहता है कि लोग अभी open condition में है जैसे लोग लोग कंडिशन में आता है यह light permanent stable हो जाती है और लोग कंडिशन में light blink करती रहती है यह दिल गेट